Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं motherson Sumi सिस्टम लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, गिरते मार्केट में एक बड़ा मौका मिल रहा है ख़रीदारी करने के लिए। तो गाइस, इससे तगड़े मौके आपको नहीं मिलते हैं। मार्केट गिर चुका है, सैंतीस हज़ार तक आ गया है। जैसे कि मैंने बोला था, मैंने कई वीडियोस में बोला था कि गाइस स्टॉक्स में भी गिरावट आएंगी अगर मार्केट गिरेगा तो। तो मार्केट बिल्कुल नीचे की ओर आता हुआ नज़र आ रहा है और मार्केट जल्द ही सपोर्ट लेगा और ऊपर की ओर रिवर्सल करेगा। और उसके साथ ही जो स्टॉक्स गिर रहे हैं, motherson Sumi देख लीजिए, जो बड़े-बड़े स्टॉक जो है जो गिर रहे हैं उनमें तेज़ी आ सकती है। स्टॉक के साथ, स्टॉक में तो तेज़ी आएगी मार्केट के साथ। मार्केट बढ़ने वाला है गाइस, बिल्कुल सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाएगा। बट अभी अगर motherson Sumi की अगर बात करें तो इसमें कुछ लेवल्स मैं ऐसे बताने वाला हूँ जिस लेवल्स पे अगर आप बाय करते हो तो बिल्कुल तगड़ा पैसा आपका बनने वाला है। So guys, Motherson Sumi system limited के बारे में वीडियो स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं motherson Sumi सिस्टम लिमिटेड के बारे में। बात करेंगे करंट प्राइस के बारे में। तो करंट प्राइस अगर स्टॉक का देखा जाए दो सौ इकतालीस रुपये दस पैसे का करंट प्राइस स्टॉक का यहाँ पर चल रहा है। अगर देखें तो तीन रुपये बीस पैसे अब तक स्टॉक गिर गया है और one point thirty one percent की गिरावट स्टॉक में नज़र आ रही है। वही गाइस अगर देखें तो चार्ट में पहले वन आवर चार्ट फ्रेम पर हम देखते हैं कि क्या कुछ हमें हो, क्या कुछ हमें देखने को मिलता है। तो guys one hour chart frame पर अगर देखा जाए तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने कुछ लेवल्स ड्रॉ किए हैं। उन लेवल्स को अगर देखा जाए तो यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट ले रहा था। इस लेवल पे पहले स्टॉक सपोर्ट ले रहा था। इस लेवल पे सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया और स्टॉक सीधा ऊपर की ओर गया। दो सौ सत्तावन रुपये के इस प्राइस से स्टॉक में फिर गिरावट आई गई, फिर से गिरावट आई और फिर से आप देख सकते हो इस पर इसने फिर से सपोर्ट किया और साइडवेज चला, साइडवेज चला, फिर ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद फिर ऊपर गया स्टॉक, फिर से वही कहानी। यहाँ पर से गाइस क्या हो सकता है, यहाँ पर से फिर से इसी लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है या और नीचे की ओर ये आ सकता है, या फिर हो सकता है गाइस कि यही से साइडवेज चलते चलते स्टॉक दो सौ सत्तावन का आंकड़ा भी पार कर दे और दो सौ सत्तावन रुपये से भी ऊपर की ओर स्टॉक ये चले जाए। तो ये एक पॉसिबिलिटी बन सकती है यहाँ पर। बट यहाँ पर कुछ चीज़ें यहाँ पर इम्पोर्टेंस रखती है कि ऊपर जाएगा तो दो सौ सत्तावन तक ये जा सकता है। बट अगर देखा जाए दो सौ सत्तावन के लेवल को भी अगर ब्रेक करता है तो काफ़ी तगड़े रिटर्न्स बन सकते हैं। बट देखा जाए तो यही से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर भी जा सकता है। दो सौ बीस का यहाँ पर सपोर्ट लेवल मैं दे रहा हूँ, दो सौ बीस के सपोर्ट लेवल पे आ सकता है और बीस रुपये और स्टॉक में गिरावट आ सकती है। वही गाइस अगर देखा जाए फोर आवर टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर तो गिरावट हमें और ही कुछ बताती है, यहाँ पर कहानी कुछ और ही है।
देखा जाए तो स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट देके यहाँ पर सीधा ऊपर की ओर गया था, फिर इसके बाद नीचे आता है, यहाँ पर सपोर्ट लिया था, फिर ऊपर जा रहा है, फिर यही से कुछ ऐसा पैटर्न बन सकता है, 197 तक आ सकता है। बट 220 के लेवल पर अगर ये सपोर्ट लेके खड़ा होता है, उठता है और मार्केट के साथ मूवमेंट करता है तो इससे भी बड़े बड़े टारगेट हमें मिल सकते हैं। 275 तक के टारगेट भी हमें मिलने को यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। सो गाइस, तो यहाँ पर motherson Sumi में एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है खरीदारी करने के लिए। तो गाइस यहाँ पर डबल बॉटम, डबल बॉटम जैसा पैटर्न अगर बन गया, कुछ इस प्रकार का डबल बॉटम जैसा पैटर्न बन गया, तो नीचे ही स्टॉक को आना है 197 तक। तो बिल्कुल आपको इसे वॉच करना है क्योंकि इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको कहीं नहीं मिलने वाली। ऐसे स्टॉक इजीली नहीं मिलते हैं गाइस। ऐसे स्टॉक जितने कम प्राइस पे मिले उतना खरीदना चाहिए, उतनी जल्दी इसे खरीदना चाहिए एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से। सो गाइस बढ़ते हैं आगे। अगर देखा जाए स्टॉक में पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर हमें क्या कुछ देखने को मिल रहा है, तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखें स्टॉक में 2.05 रुपीज़ तक स्टॉक यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल रही है, मतलब उतार चढ़ाव स्टॉक में चल रहे हैं। 0.86% तक स्टॉक में आप यहाँ पर देख सकते हो बढ़त है। वही अगर देखें वन मंथ के टाइम फ्रेम पर भी बढ़त ही है, वन पॉइंट थर्टी रुपीज़ के आसपास की, वो zero point fifty four percent की यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल रही है। गाइज अगर देखा जाए सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है, तो सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो 250 का लेवल है उसे ये ब्रेक करने की कई छः महीनों से यहाँ पर कोशिश कर रहा है। 250 का लेवल यहाँ पर छः महीने से कोशिश कर रहा है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर दो सौ सत्तावन तक गया भी था स्टॉक, बट अगर ये 250 के लेवल को अगर ब्रेक कर देता है तो गाइस बड़ा उछाल इसमें आ सकता है और इंट्राडे के लिए भी आपको कई सारे यहाँ पर पैटर्न्स बन सकते हो, क्योंकि 250 के लेवल से ये ज़्यादा नीचे ही रहा है, ऊपर गया नहीं है पिछले छः महीने से। एक रुपये बीस पैसे तक ही स्टॉक में गिरावट है अगर देखा जाए जीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट के हिसाब से। अब बात करते हैं गाइस क्या कुछ आज स्टॉक में हो रहा है, तो दो सौ चवालीस रुपये तीस पैसे तक स्टॉक वहाँ पर ओपन हुआ था, हाई लगाया था स्टॉक ने दो सौ चवालीस रुपये पैंतीस पैसे का। और गाइस अगर लो की अगर बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हो दो सौ छत्तीस रुपये जीरो पाँच पैसे के आसपास का लो भी हमें देखने को मिल रहा है। सो अब बात करते हैं मार्केट कैप, तो मार्केट कैप अगर देखा जाए seventy six point twelve thousand crore के आसपास का स्टॉक में मार्केट कैप भी है। Thirty seven point sixty nine पर का डिविडेंड यहाँ पर पी रेशियो भी देखने को मिल जाएगा। Zero point sixty two percent का स्टॉक यहाँ पर डिविडेंड भी देता है, तो डिविडेंड के मामले में भी स्टॉक अच्छा है। और अगर देखा जाए तो यहाँ पर मार्केट कैप भी स्टॉक का यहाँ पर दमदार दिखाई दे देगा। फिफ्टी टू वीक्स का हाई और फिफ्टी टू वीक्स का लो क्या है, दो सौ बहत्तर रुपये पिचासी पैसे का हाई यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बात करें अगर लो की, एक सौ उनतीस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल, सपोर्ट लेवल क्या कुछ कहते हैं, तो रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए दो सौ पचास रुपये पैंसठ पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल जाएगा। सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल की अगर बात करें दो सौ सत्तावन रुपये के आसपास का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए दो सौ इकसठ रुपये पंद्रह पैसे के आसपास दिख जाएगा। अब बात करते हैं सपोर्ट लेवल्स की, तो दो सौ चालीस रुपये पंद्रह पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है। और गाइस वही अगर बात करें सेकंड सपोर्ट लेवल तो आपको दिख जाएगा यहाँ पर दो सौ छत्तीस रुपये के आसपास का। और गाइस वही अगर देखा जाए थर्ड सपोर्ट लेवल तो दो सौ उनतीस रुपये पैंसठ पैसे के आसपास का यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा। तो सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल दोनों ही डिस्कस कर लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है। तो अगर देखा जाए वन वीक का प्राइस परफॉर्मेंस तो यहाँ पर प्लस में है one point sixty six percent. One month का अगर देखें जीरो पॉइंट सिक्सटी परसेंट यहाँ पर प्लस में है। अगर देखा जाए वन मंथ का तो यहाँ पर थ्री मंथ्स का तो यहाँ पर देख सकते हो ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी फाइव परसेंट यहाँ पर प्लस में, ईयर ऑन हाफ का है फोर्टी सिक्स परसेंट, वन ईयर का है सेवेंटी सिक्स पॉइंट ट्वेल्व परसेंट और थ्री ईयर्स का है यहाँ पर sixty one point sixty six percent तक प्लस में दिख जाएगा। तो प्लस में ही है, कभी भी माइनस में नहीं गया। और वन फिफ्टी का अगर लेवल यहाँ पर ब्रेक करता है तो काफ़ी तगड़े रिटर्न्स मिल सकते हैं। और गाइस वही अगर देखा जाए ट्रेड वैल्यू क्या कुछ है, तो यहाँ पर ट्रेड वैल्यू अगर देखा जाए तो आज के दिन की अभी तक की पचास लाख के आसपास हो गई है। और गाइस अगर बात करें यस्टरडे की तो यहाँ पर 87 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और देखा जाए तो 39 लाख के समथिंग की कॉम्बिनेट डिलीवरी देखने को मिल रही है। वन वीक का एवरेज अगर देखा जाए तो टू करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 43 लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन मंथ का एवरेज अगर देखें तो 81 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 26 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको देखने को मिल जाएगा। तो कॉम्बिनेंट डिलीवरी और ट्रेड वैल्यू हमने दोनों ही डिस्कस कर लिए गए। अब देखते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े देखने को मिल रहे हैं। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के जो आंकड़े हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हो, जो 91% जो लोग हैं यहाँ पर कह रहे हैं बाय के लिए, बाय कॉल दिया जा रहा है 91% लोगों की ओर से, और जो 9% लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो 9% लोगों की ओर से होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है गाइस, और 91% लोगों की ओर से यहाँ पर बाय के लिए भी कहा जा रहा है। और बाइंग और होल्डिंग यहाँ पर दोनों ही यहाँ पर देख सकते हो, और 0% सेलिंग है तो यहाँ पर सेलिंग का प्रेशर बिल्कुल भी नहीं है। रेवेन्यूज़ की अगर बात करें तो रेवेन्यूज़ आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर रेवेन्यूज़ अच्छे खासे यहाँ पर बढ़त में देखने को मिल रहे हैं। 2017 का जो रेवेन्यू है बयालीस हज़ार तीन सौ पिचहत्तर करोड़, 2018 का रेवेन्यू छप्पन हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़, 2019 का रेवेन्यू है तिरसठ हज़ार पाँच सौ बाईस करोड़ और 2020 का जो रेवेन्यू है वो है साठ हज़ार सात सौ अट्ठाईस करोड़। और गाइस वही अगर देखा जाए 2021 का रेवेन्यू तो वो है सत्तावन हज़ार तीन सौ उनसत्तर करोड़ का। नेट प्रॉफिट अगर देखें तो नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए 2017 से 2019 का तो काफ़ी सिमिलर है, बट अगर 2020 से 2021 का जो नेट प्रॉफिट है वो देखा जाए तो काफ़ी डाउन है। 2017 में यहाँ पर देख सकते हो एक हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट है, 2018 का 2121 करोड़ और 2019 का है एक हज़ार नौ सौ पिचासी करोड़। गाइस वही अगर बात करें यहाँ पर कितना डाउन आया है 2020 2021 में तो आठ सौ छिहत्तर करोड़ यहाँ पर डाउन है। और 2021 की अगर बात करें तो एक हज़ार एक सौ।
सत्तावन करोड़ यहाँ पर डाउन में दिख जाएगा। तो ये भले ही डाउन में पर प्लस में दिख जाएगा गाइस। वही अगर बात करें यहाँ पर क्या कुछ प्राइस पर यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न है तो 61.73% जो लोग हैं यहाँ पर कह रहे हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग है। और जो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए एफआई की होल्डिंग है 16.4%, डीआई की होल्डिंग है 13.64% और जो पब्लिक होल्डिंग है वो है 8.24%। सो गाइस स्टॉक में दम है और गाइस बिल्कुल बढ़ सकता है, गिरावट में जितना खरीद सकते हो खरीद लो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.